नमस्कार, आज मैं आपको किसी भी कार्य की सफलता के लिए ध्यान रखने वाली महत्वपूर्ण बातों, मंत्र और उपायों के बारे में बताने जा रही हूँ। कई बार ऐसा होता है कि बहुत प्रयास करने के बाद भी कोई काम नहीं बनता और यदि बन भी जाता है तो बनते बनते बिगड़ जाता है। सफलता आते आते आपके हाथों से फिसल जाती है। आखिर इसके पीछे क्या कारण हो सकता है? माना जाता है कि पितृदोष, काल सर्प दोष और ग्रह नक्षत्रों के बुरे प्रभाव के कारण कभी कोई सुख प्राप्त नहीं होता, तो कभी देवी देवताओं के प्रति किए गए अपराध के चलते भी दुखों और समस्याओं का सामना करना पड़ता है। यह सब ठीक होने के बावजूद कभी-कभी वास्तु दोष के कारण भी व्यक्ति समस्याओं से घिरा रहता है, कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है, कार्य में सफलता नहीं मिलती। इसके लिए गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस में लिखा है कि जिस तरह बड़े जलाशय की मछलियां हमेशा सुखी रहती हैं, उसी तरह प्रभु के शरण में गए व्यक्ति के सामने कोई भी बाधा नहीं आती है। जो भक्त अपने कर्म पर पूरा ध्यान लगाकर भगवान पर भरोसा करता है, ईश्वर भी पग पग पर उसकी सहायता करते हैं। हमारे शास्त्रों में जीवन की बाधाएं दूर करने और कामयाबी पाने के कुछ आसान मंत्र बताए गए हैं। श्री राम रक्षा स्तोत्र का एक मंत्र हर तरह की सफलता पाने में बेहद उपयोगी बताया गया है। ये मंत्र इस प्रकार है: रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पते नमः। एक अन्य मंत्र रामचरितमानस का है: राजीव नयन धरे धनुसायक, भक्त विपत्ति भंजन सुखदायक। सूर्य उदय से पूर्व उठकर स्नान आदि करके इस मंत्र की सात मालाएं जपना चाहिए। हर माला की समाप्ति पर गुग्गल धूप की अग्नि में आहुति देनी चाहिए। सातों मालाएं पूरी हो जाने पर उस भस्म को सावधानी से उठाकर रख लेना चाहिए। हर दिन काम में जुटने से पहले भस्म को ललाट पर लगा लेना चाहिए। जप करने और भस्म लगाने से बड़ी से बड़ी बाधाएं दूर हो जाती हैं और हर काम में सफलता मिलती है। ये करने से पहले आपका भगवान के प्रति पूरा विश्वास होना चाहिए। इसके अलावा श्रीमद् भगवत गीता का ये अंतिम श्लोक है। अगर आप नौकरी धंधे के लिए जाते हो और सफलता नहीं मिल पाती हो तो इक्कीस बार इस श्लोक को बोलकर फिर घर से निकले तो सफलता मिलेगी। श्लोक इस प्रकार है: यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धर तत्र श्रीर्विजयो भूतिर्ध्रुवा नितिर्मतिर्मम।
इसका अर्थ है जहाँ योगेश्वर कृष्ण हैं और जहाँ परम धनुर्धर अर्जुन हैं, वहीं ऐश्वर्य, विजय, अलौकिक शक्ति तथा नीति भी निश्चित रूप में रहती है। साथ ही पीपल के पेड़ में शनिवार और मंगलवार को दूध, पानी और गुड़ मिलाकर चढ़ाएं और प्रार्थना करें कि भगवान, आपने गीता में कहा है वृक्षों में मैं पीपल हूँ, तो हमने आपके चरणों में अर्घ्य अर्पण किया है, इसे स्वीकार करें और मेरी नौकरी धंधे की जो भी समस्या है वह दूर हो जाए। श्री हरि श्री हरि श्री हरि ऐसा थोड़ी देर जप करें। तीन बार जपने से ये एक मंत्र हुआ। उत्तराभिमुख होकर इस मंत्र की एक या दो माला जप करें और चलते फिरते भी इसका जप करें तो विशेष लाभ होगा। रोजी रोटी के साथ ही शांति, भक्ति और आनंद भी बढ़ेगा। रुके हुए कार्यों की सिद्धि के लिए यह प्रयोग भी बहुत ही लाभदायक है। गणेश चतुर्थी को गणेश जी का ऐसा चित्र घर या दुकान पर लगाएं जिसमें उनकी सूंड दाईं ओर मुड़ी हो। इसकी आराधना करें। इसके आगे लौंग तथा सुपारी रखें। जब भी कहीं काम पर जाना हो तो एक लौंग तथा सुपारी को साथ लेकर जाएं तो काम सिद्ध होगा। लौंग को चूसें तथा सुपारी को वापस लाकर गणेश जी के आगे रख दें तथा जाते हुए कहें जय गणेश काटो कलेश। यह उपाय स्नान करने के बाद साफ सुथरे कपड़े पहनने के बाद ही करें और जिस जेब में सुपारी रखें उसमें कोई और वस्तु ना रखें। इस बात का भी ध्यान रखें कि सुपारी लेकर किसी गंदे स्थान पर भी ना जाएं, बस अपने आप आपकी समस्या हल हो जाएगी। अगला है, यदि प्रमोशन में रुकावट हो तो ग्यारह गोमती चक्र भगवान शिव के चरणों में चढ़ाने से प्रमोशन के रास्ते खुल जाते हैं। इसके अलावा जो बच्चे पढ़ने में कमज़ोर हो उन्हें पूर्व की ओर मुख करके अध्ययन करना चाहिए, इससे उन्हें लाभ होगा। इसके अलावा बच्चा पढ़ाई में बहुत कमज़ोर है, याददाश्त कमज़ोर है, परीक्षा में सफलता नहीं मिल पाती तो किसी भी बुधवार के दिन ग्यारह साबुत लौंग ले लें, इन्हें लाल कपड़े में बांधकर पूजा स्थान में रखें और ओम गण गणपते नमः की एक माला जाप करें। अब इन लौंग को एक एक दिन बच्चे को खिलाते जाएं, इससे बच्चे की बुद्धि तेज होगी और सफलता मिलेगी। अगला है, घर में लगातार कोई बीमार रहता हो, बार बार दुर्घटनाएं हो रही हों, काम अटक रहे हों तो प्रत्येक शनिवार के दिन तेल में तीन चार लौंग डालकर दीपक जलाएं और उसे घर के सबसे अंधेरे कोने में लगाएं। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा दूर होने लगती है और धीरे धीरे रोग कम होते हैं। अगर बेरोजगार हैं, नौकरी ना होने के कारण परेशान हैं तो ये उपाय करें। शनिवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर सवा किलो मोतीचूर के लड्डुओं का भोग लगाएं, घी का दीपक जलाएं और मंदिर में ही बैठकर लाल चंदन की या मूंगा की माला से एक सौ आठ बार इस मंत्र का जाप करें।
कवन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होए तात तुम पाही। इसके बाद चालीस दिन तक रोज अपने घर के मंदिर में इस मंत्र का जप एक सौ आठ बार करें। चालीस दिनों के अंदर ही आपको रोजगार मिलेगा। इसके अलावा रोजगार के लिए आप एक और उपाय कर सकते हैं। मंगलवार से आरंभ करते हुए चालीस दिनों तक रोज सुबह के समय नंगे पैर हनुमान जी के मंदिर में जाएं और उन्हें लाल गुलहड़ या गुलाब के फूल चढ़ाएं। ऐसा करने से भी शीघ्र ही रोजगार मिलता है। अगला है, अगर आपके दाम्पत्य जीवन में पहले जैसी मधुरता नहीं रही या फिर रोज किसी ना किसी बात पर पति पत्नी के बीच झगड़े होते हों तो प्रेम को बढ़ाने के लिए ये उपाय करें। शुक्ल पक्ष में पड़ने वाले किसी शुक्रवार के दिन पत्नी अपने हाथों से प्रेम पूर्वक साबूदाने की खीर बनाए, लेकिन उसमें शक्कर के स्थान पर मिश्री डालें। इस खीर को सबसे पहले माँ लक्ष्मी को अर्पित करें और इसके बाद पति पत्नी थोड़ी थोड़ी एक दूसरे को खिलाएं। माँ से सुखद दाम्पत्य जीवन की कामना करें। इस दिन किसी लक्ष्मी मंदिर में जाकर इत्र का दान करें। अपने शयन कक्ष में इत्र कदापि न रखें। कुछ दिनों तक ये प्रयोग करते रहें। कुछ ही दिनों में दाम्पत्य जीवन सुखी हो जाएगा। किसी कार्य की सिद्धि के लिए जाते समय घर से निकलने से पूर्व ही अपने हाथ में रोटी ले लें। मार्ग में जहां भी कोए दिखलाई दें वहां उस रोटी के टुकड़े करके डाल दें और आगे बढ़ जाएं। इससे सफलता प्राप्त होती है। अगर कोए ना मिले तो रोटी गाय को भी खिलाई जा सकती है। जो भी पहली गाय मिले उसे खिलाएं। घर से किसी भी शुभ कार्य के लिए निकलने से पहले श्री गणेशाय नमः बोलें, फिर विपरीत दिशा में चार पग जाएं। इसके बाद कार्य पर चले जाएं, कार्य जरूर बनेगा। अगर आपके कोई कुल देवता हो तो किसी भी काम को शुरू करने से पहले उन्हें भी जरूर याद करें, विधिवत उनकी पूजा करें। इससे काम में बाधा नहीं आती और सफलता के मार्ग खुलने लगते हैं। जब भी किसी जरूरी काम के लिए घर से बाहर जाएं तो घर की महिला से एक मुट्ठी काले उड़द या राई को सिर पर तीन बार वार कर जमीन पे डाल दे। ऐसा करने से काम में कोई बाधा नहीं आती और काम सफल होता है। किसी भी अमावस्या के दिन किसी गरीब व्यक्ति को भोजन करवाने, वस्त्र दान करने और दक्षिणा देने से पितृदोष कम होता है, जिससे काम में आ रही बाधा का अंत होने लगता है। कभी भी खराब वस्त्र किसी को दान ना करें। किसी को दान करना है तो अच्छे वस्त्र का दान करना चाहिए। गलत मंशा सभी को बताकर और खराब चीजें दान करने से कोई फायदा नहीं होता। स्नान के पानी में काले तिल डालकर स्नान करने से कुछ ही दिनों में सारी परेशानियां कम होनी शुरू हो जाती हैं। सुबह स्नान करने के पानी में हल्दी मिलाकर स्नान करना भी Karya Siddhi के लिए काफी अच्छा माना जाता है। शुभ काम के लिए जाते समय काले, कत्थई, भूरे और मटमैले रंग के कपड़े ना पहने।
अधिकतर सफेद, नीले, पीले, लाल, हरे और गुलाबी रंग के कपड़े पहने। घर से निकलते वक्त गुड़ खाकर वह थोड़ा सा पानी पीकर ही जाएं तो कार्य में सफलता मिलेगी। इसके अलावा दही, शक्कर या तुलसी के पत्ते खाकर निकलना भी शुभ माना जाता है। घर से निकलते समय माता पिता को प्रणाम करना चाहिए। इससे बृहस्पति और बुध ठीक होते हैं। इससे व्यक्ति के जटिल से जटिल काम बन जाते हैं। घर से बाहर निकलते समय अपना दाहिना पैर सबसे पहले बाहर निकालें। सुबह स्नान के पश्चात सूर्य नारायण भगवान को लाल पुष्प युक्त जल चढ़ाकर हाथ जोड़कर नमस्कार करना चाहिए। सूर्य भगवान के सम्मुख बैठकर एकांत में भगवत भजन या मंत्र या गुरु मंत्र का जाप करना चाहिए। तुलसी के पौधे को प्रतिदिन जल चढ़ाएं तथा गाय के घी का दीपक जलाएं। जो भी आपके इष्ट देव हो उनकी पूजा भी जरूर करें। चींटियों को खोपरे व शक्कर का बुरा मिलाकर खिलाएं। इससे शनि की साढ़े सती में काफी राहत मिलती है और बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं। जो व्यक्ति नित्य सुबह शाम हनुमान चालीसा पढ़ता रहता है उसे कोई भी व्यक्ति बंधक नहीं बना सकता, उस पर कारागार का संकट नहीं आता। पितृदोष, राहु दोष, मंगल दोष आदि दूर होते हैं, संकटों से मुक्ति मिलती है। सुबह पूजा के बाद आरती करते समय दीपक में दो लौंग डालकर आरती करें या कपूर में दो फूल वाले लौंग डालकर आरती करें। आपके हर काम सुगमता से होंगे और किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आएगी। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।